सो, हम एनालिसिस करेंगे इसमें आज 21 नवंबर 2021 Evening shift के बारे में। तो देखिए ugc net का एग्ज़ाम कैसा आया है 21 नवंबर के लिए। ऑलरेडी देखिए मैं मॉर्निंग शिफ्ट का एनालिसिस कर चुका हूं, तो इसमें हम Evening shift करेंगे। अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो अभी सब्सक्राइब करिए, साथ में बेल आइकन प्रेस करिए, क्योंकि देखिए मैं हर शिफ्ट का एनालिसिस करूंगा जिससे आपको अपने अपकमिंग एग्जाम का जजमेंट हो जाएगा। तो वीडियो को अंत तक पूरा देखें और सब्सक्राइब करिए, साथ में बेल आइकन प्रेस करिए कि जैसे आपको मैं वीडियो डालूँ आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए। और ज्वाइन करिए TELEGRAM CHANNEL जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है। तो देखिए इस वीडियो में सबसे पहले हम टॉपिक डिस्कस करेंगे, उसके बाद फिर मैं इसके क्वेश्चन आंसर डिस्कस करेंगे। तो आपका जिसमें हर वीडियो में पहले मैं, अ, PAPER 1 के लिए आपको मैं पहले टॉपिक बताता हूं कि कौन से यूनिट से कौन से टॉपिक आते हैं, कि ताकि आप उसे नोट करें और जो आपका अपकमिंग एग्ज़ाम है तो आप उस टॉपिक के ऊपर इतना फोकस करें कि ताकि आपका जो एग्ज़ाम है वो अच्छा हो जाए। क्योंकि देखिए टॉपिक रिपीट हो रहे हैं, क्वेश्चन रिपीट नहीं हो रहे, सो आप टॉपिक को अच्छे से पढ़िए, ठीक है। अब देखिए जैसे इवनिंग जो शिफ्ट है, ठीक है, अगर मैं Teaching aptitude की बात करूँ उसमें एवोल्यूशन का क्वेश्चन था, डोमेन से संबंधित था, स्वयं या मूक में से कोई एक था, कोई स्टूडेंट मूक कह रहे हैं, कोई स्वयं कह रहे हैं, तो दोनों में से एक था। और टीचिंग मेथड से था, यानी कि टीचिंग मेथड्स आपको करना है, एवोल्यूशन करना है, डोमेन्स करना है और स्वयं मूक और स्वयं प्रभा ये करने हैं। इनमें से डायरेक्ट क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। उसके बाद देखिए रिसर्च में रिसर्च सैम्पलिंग है, रिसर्च टाइप है और अजर्शन रीज़न का क्वेश्चन यहाँ पे था, ठीक है। सैम्पलिंग है, टाइप्स है और अजर्शन रीज़न का क्वेश्चन देखिए एक आया था इसमें, तो आप इसके ऊपर फोकस करिए। कॉम्प्रिहेंशन देखिए लेवल ईजी ही है, तो आप उसकी चिंता मत करिए। सो यूनिट फॉर कम्युनिकेशन में देखिए कम्युनिकेशन जो क्लासरूम कम्युनिकेशन है वो आता है, मास मीडिया सोसाइटी से क्वेश्चन आया और वर्बल और नॉन वर्बल कम्युनिकेशन क्या होता है उससे क्वेश्चन आया। और देखिए इसमें क्या है कि नंबर सीरीज आया, क्लॉक का क्वेश्चन आया, परसेंटेज और रेशो का क्वेश्चन आया। तो देखिए मैथ में परसेंटेज, रेशो और एवरेज ये तीनों चीज़ें करनी ही होती हैं। इससे आपका यूनिट 5 और यूनिट 7 डी आई दोनों निकल जाते हैं। तो नंबर सीरीज आपको करनी है, लेटर सीरीज भी आप साथ में कर लीजिए। लॉजिकल रीजनिंग यूनिट 6 में देखिए प्रमाण होते हैं, प्रमाण के क्वेश्चन है, प्रमाण की टाइप्स, ठीक है, वो आपको करनी है, साइलोगिज्म करना है और फैलेसीज करनी है। आपको इसके मैं क्वेश्चन भी डिस्कस करूंगा कि कैसे क्वेश्चन थे, तो आपका जजमेंट हो जाएगी कि किस लेवल के क्वेश्चन तैयार करने हैं। सो देखिए यूनिट 7 की बात करें तो मॉडरेट लेवल है, अभी तक मॉडरेट ही आ रहा है, ना ज़्यादा आसान ना ज़्यादा मुश्किल। सो यूनिट 8 में देखिए इंफॉर्मेशन कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी, इनकी आईसीटी में इंटरनेट से संबंधित क्वेश्चन था, वो क्या था अभी तक पता नहीं चल पाया, लेकिन इंटरनेट से संबंधित था। फुल फॉर्म एक डायरेक्ट आ रही है, आपको याद करनी है। और डिजिटल इनिशिएटिव्स है, डिजिटल इनिशिएटिव देखिए जैसे स्वयं, स्वयं प्रभा मूक हो गया, और उसके अलावा देखिए बहुत सारे डिजिटल इनिशिएटिव्स आ रहे हैं, जैसे कि ऑनलाइन स्टडी जैसे होती है ना आजकल जो गवर्नमेंट ने भी शुरू की है, तो वो चीज़ें इसमें आपको करनी है, ठीक है। और यूनिट 9 है पीपल डेवलपमेंट एनवायरनमेंट में एमडीजी और एसडीजी, इनकी मिलेनियम डेवलपमेंट गोल या सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल आपको करना है।
और पॉल्यूटेंट से क्वेश्चन देखिए, पहले पॉल्यूशन से क्वेश्चन आया था, अभी पॉल्यूटेंट से क्वेश्चन आया कि यानी कि जो पॉल्यूटेंट्स क्या होते हैं कि जो प्रदूषण को फैलाते हैं, इनकी पोल्यूशन जो फैलाते हैं उन्हें कहते हैं पॉल्यूटेंट्स। फिर आएगा अभी, फिर आया था क्वेश्चन हजार्ड्स का, ठीक है, फिर हजार्ड्स का क्वेश्चन यहाँ पे आया, यूनिट फिर टेन आ गया। हजार्ड्स होता है, देखिए हजार्ड्स के साथ आप मिटिगेशन भी जरूर करिए, ठीक है। हजार्ड्स होती है आपदा, तो हजार्ड्स का क्वेश्चन आया था आपको, पॉल्यूटेंट्स, हजार्ड्स, एसडीजी, ये क्वेश्चन आए थे आपको, ये टॉपिक के ऊपर फोकस कर लीजिए। यूनिट टेन में देखिए गवर्नेंस से क्वेश्चन था और एक्ट आए थे, ठीक है, और नेशनल एजुकेशन पॉलिसी से संबंधित क्वेश्चन था। तो ये हो गए टॉपिक्स जो आपको मैंने बताए हैं, जो आपको करने हैं। आप मॉर्निंग शिफ्ट के भी देख सकते हैं, मैंने आपको Evening शिफ्ट के भी बता दिए, तो आप उसके अकॉर्डिंग अपनी तैयारी करिए जिनका कल एग्जाम है, ठीक है। तो अभी हम क्वेश्चन यहाँ पे डिस्कस करते हैं। सो देखिए फर्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। देखिए क्वेश्चन मैं आपको जो बता रहा हूँ, जैसा स्टूडेंट ने बताया है मैं आपको वैसा ही बता रहा हूँ क्वेश्चन। तो क्वेश्चन आगे पीछे हो सकता है लेकिन सेंस उसकी यही रहेगी। तो आप देख लीजिए कैसा लेवल है। देखिए which of the following is an indicator of key behaviour in effective teaching as evident from research research ठीक है, निम्नलिखित में से कौन शोध द्वारा प्राप्त साक्ष्य के आधार पर प्रभावी अध्यापन में मुख्य व्यवहार का संकेतक होता है? ठीक है, यानी कि इनमें से कौन सा इंडिकेटर है जो इफेक्टिव टीचिंग के लिए होता है। ठीक है, देखिए यहाँ पे ऑप्शन थे ऑब्वियसली, सो यहाँ पे ऑप्शन तो हमें याद नहीं है किसी को भी। सो यहाँ पे आपको आंसर बताते हैं। उसका आंसर है देखिए यहाँ पे engagement in learning by student. अब देखिए जो इफेक्टिव टीचिंग होती है, रिसर्च से पता चला है कि इफेक्टिव टीचिंग किससे होती है, तो होती है engagement in learning by students. अब देखिए विद्यार्थी द्वारा अधिगम में संलिप्त। अब देखिए होता क्या है कि जब टीचर क्लास में बच्चों को पढ़ाते हैं, जब तक स्टूडेंट एंगेज ना हो तब तक उनकी रुचि नहीं होगी पढ़ने में, तो तब तक उन्हें समझ नहीं आएगा। ठीक है, अगर टीचर का लेक्चर अच्छा है तो वो अच्छे से कर पाएंगे। जैसे देखिए दूरवर्ती लक्ष्यों को तुरंत प्राप्त करने के लिए शिक्षक द्वारा अपने ज्ञान, कौशल, अभिव्यक्तियों, प्रोत्साहन का जो प्रदर्शन किया जाता है वह सभी शिक्षक की प्रभावकारिता के अंतर्गत आता है। शोध द्वारा प्राप्त साक्ष्य के आधार पर प्रभावी अध्यापन में मुख्य व्यवहार का संकेतक विद्यार्थी द्वारा अधिगम में संलिप्तता है। विद्यार्थी जब कक्षागत कार्य में रुचि लेता है, उसका निष्पादन अच्छा रहता है, तो इसके आधार पर हम जान सकते हैं कि शिक्षण कार्य अत्यंत प्रभावशाली है। यानी कि देखिए जब टीचर क्लास में बच्चों को इंटरेस्टिंग टॉपिक पढ़ाते हैं तो बच्चों की संलिप्तता होती है, बच्चों की एंगेजमेंट होती है, तो एक इफेक्टिव टीचिंग का काम होता है। देखिए बहुत सारे टीचर हैं जो बेकार टॉपिक को भी अच्छा बना देते हैं कि ताकि स्टूडेंट को समझ में आए। ठीक है, सो सेकंड क्वेश्चन है what is मूक। अब देखिए मूक की फुल फॉर्म क्या है, ये क्वेश्चन आया था। तो देखिए मूक का मतलब है मैसिव, ओ का मतलब ओपन, फिर ओ का मतलब ऑनलाइन, फिर सी का मतलब कोर्स, यानी कि मैसिव ओपन ऑनलाइन कोर्स। ये किसकी फुल फॉर्म है? ये फुल फॉर्म है मूक की। अब देखिए मैसिव का मतलब क्या होता है, यहाँ पे देख सकते हैं, there are may be One lakh plus student in a MOOC. अब देखिए एक लाख से ज़्यादा स्टूडेंट है मूक में। ओपन का मतलब क्या है, anyone anywhere can register for these courses, ठीक है। उसके बाद देखिए courses is delivered entirely over the internet. अब देखिए जो कोर्स है ऑनलाइन का मतलब क्या है कि जो कोर्स वर्क होगा वो आपको इंटरनेट के ऊपर मिल जाएगा, ठीक है। और कोर्स का मतलब यहाँ पे क्या है कि MOOCs are very similar to most online college courses. अब देखिए कोर्सेज में क्या है, आपको जितने भी कोर्सेज हैं कॉलेज के वो तकरीबन आपको सारे यहाँ पे मिल जाएंगे, ठीक है। सो नेक्स्ट है question number three, communication variables involve in a model of performance are, यानी कि देखिए कम्युनिकेशन जो वेरिएबल है इन्वॉल्व जो है, कम्युनिकेशन वेरिएबल जो है इसमें क्या इन्वॉल्व है, यानी कि किसी निष्पादन प्रतिमान के अंतर्गत संप्रेषण चर होते हैं, ठीक है। तो इसमें देखिए किसी निष्पादन प्रतिमान के अंतर्गत निम्नलिखित संप्रेषण चर हैं, यानी कि देखिए जो कम्युनिकेशन वेरिएबल है, ठीक है, उसमें क्या क्या इन्वॉल्व होता है, उसमें एनकोडिंग है, ठीक है, उसमें डिकोडिंग है, उसमें चैनलाइजेशन है, यानी कि कूट संकेतन है, विसंकेतन है, संचारण है। अब देखिए कम्युनिकेशन कम्युनिकेशन वेरिएबल का मतलब क्या है, इन्होंने बताया है कि कम्युनिकेशन के वेरिएबल में क्या चीज़ें इन्वॉल्व है। जब हम किसी से कम्युनिकेट करते हैं, जब हम किसी से संचार करते हैं तो क्या है। पहला आ गया इनकोडिंग, ठीक है। इनकोडिंग क्या है कि जो मैसेज भेजता है, जैसे आप हैं अपने किसी दोस्त को कोई मैसेज देते हैं तो आप है इनकोडर, ठीक है, तो आप मैसेज को क्या कर रहे हैं, इनकोडिंग। तो डिकोडिंग क्या है कि जिसको आपने मैसेज पहुंचाया उसने मैसेज को समझा, यानी कि उसने मैसेज को डिकोड किया। अब देखिए इनकोडिंग हो गया, मैसेज भेजा, मैसेज समझा, लेकिन किसके जरिए भेजा, चैनलाइजेशन, वो है संचारण, ठीक है। संप्रेषण की प्रक्रिया देख सकते हैं, पहले संदेश, आपको संदेश भेजना है, किसके माध्यम से भेजना है, प्रतिपुष्टि क्या है, फीडबैक क्या है, और प्रेषक और संदेश प्राप्ति, ठीक है, ये चीज़ें इसमें आती हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए यहाँ पे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, in a classroom the probability of message reception can be enhance by, यानी कि किसी कक्षा में संवाद ग्रहण की संभाव्यता को निम्नलिखित में से किससे बढ़ाया जा सकता है। यानी कि देखिए अगर कोई कक्षा है, अगर कोई क्लासरूम है, वहाँ पे देखिए जो संवाद हो रहा है, संवाद किसके प्रति होगा, टीचर और स्टूडेंट के बीच में, ठीक है, उसे कैसे बढ़ाया जा सकता है, इस्टेब्लिशिंग ए व्यू पॉइंट, यानी कि दृष्टिकोण स्थापित करके। अब देखिए जब कक्षा में टॉपिक को पढ़ाया जाता है एक टीचर के द्वारा, तो वो बच्चों से पूछते हैं बताइए कि आपकी इसमें क्या प्रतिक्रिया है, तो हर एक स्टूडेंट अपने अपने यहाँ पे क्या है व्यू पॉइंट रखते हैं, ठीक है। मान लीजिए टीचर कहते हैं कि महंगाई के ऊपर आप बोलिए, कुछ कहेंगे महंगाई अच्छी है, कोई कहेंगे बुरी है, है ना, सबके अलग अलग व्यू पॉइंट हो गए, तो उससे क्या है एक व्यू पॉइंट से क्या है एक जो संवाद वो लंबा हो जाएगा, है ना, वो चीज़ें।
सो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये आया था the next term in the letter series D E F H I J L M N P Q R T U V is. ये देखिए बहुत सिंपल सा है, तो ये इसके ऑप्शन थे, तो इसका right answer option number C X Y Z. अब देखिए यहाँ पे है क्या, अब इसे पढ़िए। अंग्रेजी वर्णमाला की दी गई श्रृंखला में सीधे क्रम में प्रत्येक तीन वर्ण के बाद एक वर्ण को छोड़कर क्रमागत रूप से श्रृंखला उत्तरोत्तर आगे बढ़ रही है, ठीक है। यानी कि देखिए यहाँ पे क्या है, फॉर एग्जांपल डी, ठीक है, यहाँ पे ना D H D E F के बाद एच आई जे है। अब देखिए जो एफ है एंड में, ठीक है, एफ के बाद आता है जी, फिर आता है एच, यहाँ पे जी को हटाया गया, सीधे आ गया एच, ठीक है। उसके बाद देखिए नेक्स्ट जो टर्म है उसमें क्या है, जे के बाद एल है, यानी कि जे के बाद एल है तो जे के बाद के आता है, उसे हटा दिया गया, ठीक है। तो ऐसे ही देखिए लास्ट में टी यू वी के लास्ट में क्या है, टी यू वी है, ठीक है। वी के बाद क्या आएगा, ठीक है, you we x आएगा, ठीक है, एक्स को काट दे, एक्स के बाद क्या आता है, वाई, ठीक है। तो वाई से यहाँ से क्या स्टार्ट होता है, वाई से यहाँ से, सॉरी यहाँ पे देखिए वी के बाद क्या आता है, देखिए यहाँ पे टू, टू you we है ना, तो वी के बाद आता है डब्ल्यू, ठीक है, फिर आता है एक्स, ठीक है, हमने काटा डब्ल्यू को, ठीक है, होता है ना U V W X Y Z, तो डब्ल्यू को काटा तो बचा एक्स, एक्स से क्या स्टार्ट है, एक्स से सी स्टार्ट है, ठीक है, तो एक्स वाई जेड आपका आंसर आ गया, ठीक है। तो ये थी letter series, sorry number series है ये तो, ठीक है। So which of the following implies the correct sequence in the action research paradigm. अब देखिए जो रिसर्च का क्वेश्चन है, एक्शन रिसर्च जो पैराडिम है, निम्नलिखित में से कौन क्रियात्मक शोध प्रतिमान का सही अनुक्रम दर्शाता है। अब देखिए यहाँ पे सही अनुक्रम था तो इसका राइट आंसर है plan, act, observe and reflect. इनकी योजना बनाओ, करो, देखो और सोचो। पहले क्या है, प्लान बनाना, फिर है एक्ट करना, फिर है ऑब्जर्व करना, फिर है सोचना, ठीक है। ये एक्शन सर्च का काम है, आप इसे याद रखिए, ठीक है। सो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, in which of the following methods of research the independent variable has to be selected rather than manipulated. यानी कि निम्नलिखित में से किस अनुसंधान पद्धति में स्वतंत्र चर के हेरफेर की जगह चुनाव किया जाता है। यानी कि देखिए जो रिसर्च मेथड है उसमें इंडिपेंडेंट जो वेरिएबल है उसको सिलेक्ट किया जाता है, ठीक है। तो उसका राइट आंसर है एक्स पोस्ट फैक्टो मेथड, यानी कि कार्योत्तर पद्धति, ठीक है। अब देखिए जो रिसर्च मेथड है उसमें जो इंडिपेंडेंट वेरिएबल है उसे सिलेक्ट किया जाता है कि ताकि उसे आसानी से मैनिपुलेट किया जा सके, हेर फेर किया जा सके, ठीक है। तो देखिए एक्स पोस्ट फैक्टो क्या है कि जब कोई काम हो जाता है या जब कोई शोध हो जाती है या जब कोई घटनाएँ हो जाती हैं, घटना होने के बाद उसका पता लगाया जाता है कि ये घटना कैसे हुई, तो उसे बोलते हैं एक्स पोस्ट फैक्टो।
पोस्ट का मतलब बाद में, ठीक है, यानी कि घटना होने के बाद उसकी जानकारी इकट्ठा करना वो है ex post facto. So next question है, देखिए ये क्वेश्चन आया था what is the main aim of, देखिए ये मॉर्निंग शिफ्ट में क्वेश्चन है, ये इवनिंग में भी है, ठीक है। तो आप ऐसे देखिए, what is the main aim of N E P 2020, यानी कि नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 जो है उसका मेन एम क्या है? उसका मेन एम है India a global knowledge super power, ठीक है, नॉलेजेबल सुपर पावर है, ठीक है, यानी कि इंडिया को सुपर पावर बनना है किसमें, नॉलेज में। सो नेक्स्ट है देखिए, in school education G E R इनकी gross enrolment ratio in by 2030। अब देखिए जो स्कूल की जो आ, है स्कूल एजुकेशन जो जी आर है, ग्रॉस एनरोलमेंट रेशो है, वो 2000 तक 30 तक 2030 तक कितनी होनी चाहिए, वो चाहिए 100%। तो ये इसका राइट आंसर था। सो नेक्स्ट देखिए, what is the name of for a web page address. अब देखिए वेब पेज एड्रेस का नेम क्या है, ठीक है, वेब पेज एड्रेस क्या है, देखिए तो इसका राइट आंसर है option number C, U R L, यानी कि यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर, ठीक है। सो देखिए ये वेब पेज एड्रेस होता है ना, यू आर एल होता है ना हर एक वेबसाइट का अपना, ठीक है, तो वेब पेज एड्रेस जो है वो यू आर एल होता है, ठीक है। जब आप कोई सर्च करते हैं आपको कोई चीज़ नहीं मिलती, आप लिखा, लिखा आता है यू आर एल not found, यानी कि यू आर एल क्या है, ये वेब पेज एड्रेस है। सो नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत स्टूडेंट ने क्वेश्चन गलत किया है। अब देखिए, thermal reactors produce energy by fission of following nuclear fuels, ठीक है, जो थर्मल रिएक्टर देखिए जो एनर्जी प्रोड्यूस करते हैं, ठीक है, by fission, so nuclear fuel उसमें क्या है, ठीक है। सो देखिए ये चीज़ें हैं, thermal reactor generate energy by fission of the following nuclear fuel. अब देखिए न्यूक्लियर फ्यूल क्या है, यूरेनियम 235, ठीक है, 235 you, uranium 233, ठीक है, इसका कोड है 235 और प्लूटोनियम, ठीक है, यूरेनियम 235, यूरेनियम 233 और प्लूटोनियम 239, ठीक है, ये इसका आंसर है। सो देखिए ये क्वेश्चन था। Next, give given below are two statements, one is labelled as assertion and reason. अब देखिए एक है असर्शन एक है रीजन, ये आसान क्वेश्चन था इसलिए। अब देखिए असर्शन क्या है, lakes are considered to be more susceptible to pollution than river. तो नेक्स्ट है reason, water in lakes may take decade to be replaced, ठीक है। अब देखिए जो लेक्स हैं उसमें जो रिवर से ज़्यादा, ठीक है, पॉल्यूशन है। सो वाटर इन लेक्स में टेक डिसाइड टू रिप्लेस। अब देखें यहाँ पे बताया गया है कि जो रिवर है, जो लेक्स हैं उसमें रिवर से ज़्यादा, ठीक है, जो झीलें हैं उसमें नदियों से ज़्यादा क्या है, पोल्यूशन है। लेक्स में ज़्यादा पोल्यूशन है रिवर से भी ज़्यादा, तो जो वाटर है उसको रिप्लेस करने की जरूरत है क्या? तो देखिए आप, इसका राइट आंसर है option number B, both A and R correct और R is a correct explanation of A, यानी कि ए और आर दोनों करेक्ट है। आप देखिए जो लेक्स हैं बहुत ज़्यादा दूषित हैं, पोल्यूटेड है रिवर से भी ज़्यादा, तो उसमें पानी को जो है रिप्लेस करने की ज़रूरत है, ठीक है। सो नेक्स्ट है देखिए question, which one of the following praman is accepted in Vaisheshika philosophy, ठीक है। अब देखिए इनमें से जो प्रमाण है उसमें जो, ठीक है, प्रमाण is accepted in Vaisheshika philosophy, यानी कि जो वैशेषिका फिलोसफी है उसमें जो प्रमाण है उसमें कैसे हैं, ठीक है। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, यानी कि ए एंड बी, यानी कि प्रत्यक्ष और उपमान, यानी कि जो वैशेषिका फिलोसफी है उसमें कौन से प्रमाण है, प्रत्यक्ष और उपमान, ठीक है। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है देखिए, which one of the following statements about the volatile organic compounds, यानी कि V O C are correct, ठीक है। अब इनमें से देखिए कौन सी V O C volatile organic compound जो है वो करेक्ट है। सो देखिए जो वी ओ सी है उससे क्या होता है, ठीक है, उससे क्या है, दे मे कॉज कैंसर, इससे कैंसर होता है। They may they play an important role in the information of photochemical smog. अब देखो फोटोकेमिकल जो स्मोक होती है ना, स्मोक का मतलब क्या है कि धुआं और धुंध का मिश्रण, जैसे दिल्ली के हालात हैं, ठीक है, वो जैसे दिवाली के बाद हो जाते हैं ना, धुआं और धुंध दोनों मिक्स हो जाती हैं, हो जाता है ना सर्दियों में भी, जैसे धुंध भी है धुआं भी है, है ना। सो ये चीज़ें हैं इसमें, ठीक है। सो देखिए ये लास्ट क्वेश्चन है ये वाला, everyone believes that there is a soul, there you should also believe it, this inference commit which kind of fallacy. अब देखिए फैलेसी का क्वेश्चन मैंने आपको बताया था ना, आए थे। देखिए सब विश्वास करते हैं आत्मा में, तो ये कैसा बिलीफ है, ये कैसी फैलेसी है, ठीक है। तो राइट आंसर है एड पोपुलम। देखिए एड होमिनियन है, फैलेसी एक्सीडेंट है, एड पोपुलम है या फैलेसी ऑफ एम्बिग्यूटी है। अगर आपने इसे अच्छे से पढ़ा होगा तो आपको आसानी से समझ में आएगा। The above argument contains ad poplogic. Ad populum is a logic in which an attempt is made to prove the argument by basing the opinion of a large group of people. देखिए एड पॉपुलम क्या है, पॉपुलम का मतलब क्या है, पीपल, ठीक है। देखिए जितनी ज़्यादा ग्रुप ऑफ पीपल, जैसे बहुत ज़्यादा आबादी वाले जो पीपल है, अगर वो आर्गूमेंट करते हैं, ठीक है, तो उसे बोलते हैं एड पॉपुलम। देखिए बहुत सारे अगर लोग हैं किसी गलत चीज़ को भी प्रमोट करेंगे तो उसे भी सही माना जाएगा। सो ये थी आज की इन्फॉर्मेशन ये था, आज का एनालिसिस। बहुत मुश्किल से एनालिसिस इकट्ठा होता है, तो आप वीडियो को पूरा देखिए, आपके ये काम आएगा। तो इसका पीडीएफ मैं आपको बहुत जल्द बना के आपको मैं TELEGRAM CHANNEL पे दूंगा, तो TELEGRAM CHANNEL को ज्वाइन कर लीजिए। सो बने रहिए हमारे साथ, तो टेक केयर।